Friends welcome back to my simple learning channel. तो आज मैं आपको ज़रा डिफरेंट टॉपिक पे लेक्चर देने वाली हूँ, जो है अपना maths. तो सिंपल हम lcm और hcf का मैं एक छोटा सा trick के हिसाब से कैसे सॉल्व करना है वो आपको बताती हूँ। तो lcm क्या होता है? लीस्ट कॉमन फैक्टर, बराबर, लीस्ट कॉमन मल्टीप्लायर। तो हम इसको कैसे सॉल्व करते हैं, तो मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल लेती हूँ। समझ लीजिए मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिया है फाइव और सेवन। तो हम इसके ट्रेडिशनल मेथड से कैसे सॉल्व करेंगे, आपको पता है जो हम स्कूल में करते थे ऐसे हम टेबल बना लेते थे। तो ये फाइव वन ज़ा फाइव और ये सेवन, और ये क्या होता है यहाँ पे फाइव वन ज़ा फाइव सॉरी सेवन। तो हम इसको क्या करते हैं, ऐसे मल्टीप्लाई करके इसका आंसर क्या करते हैं हम थर्टी फाइव निकालते। ये है अपना ट्रेडिशनल मेथड। तो मैं एक trick से आपको बताती हूँ जो कि आप फटाक से इसका आंसर निकालेंगे। तो ध्यान दीजिए, हमारा एग्जाम्पल है फाइव और सेवन का lcm क्या होगा। तो ये दो नंबर में से आपको जो बड़ा नंबर है वो लेना है। तो फाइव और सेवन में बड़ा नंबर कौन सा है, सेवन है, और सेवन का टेबल आपको लिखना है। सेवन सात सात चार सात पचास, सात एक सात नौ सात त्रिक इक्कीस, चौक अट्ठाईस, सात पचास पच्चीस। तो इसका आपको टेबल लिखना है, सो ऑन। तो यहाँ पे हमें ऐसी सात के टेबल में ऐसी वैल्यू फाइंड आउट करना है जिस वैल्यू से ये दोनों वैल्यू को डिवाइड होता होगा। तो यहाँ पे फाइव को इससे जाता है नहीं, और फाइव को फोर्टीन से डिवाइड, डिवाइड होता है नहीं होता, फाइव को ट्वेंटी वन से डिवाइड, डिवाइड होता है नहीं होता, ट्वेंटी एट से होता है नहीं होता, थर्टी फाइव से होता है यस बिल्कुल होता है। फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। तो यहाँ पे क्या होगा इसका, तो सेवेंटी फाइव को सेवन से भी डिवाइड, डिवाइड होता है और फाइव से भी डिवाइड होता है। तो किसका आंसर हुआ, lcm इज थर्टी फाइव। समझ में आ रहा है? और एक एग्जाम्पल लेती हूँ। Next example, consider find out the lcm of three, five and two. हमें क्या करना है, इसमें जो बड़ा नंबर है वो लेना है, फाइव इसमें बड़ा है और हमें फाइव का टेबल लिख देना है, सो ऑन। तो और हम नेक्स्ट क्या करना है, ये तीनों नंबर से इसमें से ऐसे कौन से नंबर है जो कि कंप्लीटली डिवाइड होता है। तो थ्री को फाइव से डिवाइड होता है नहीं होता, टेन को होता है नहीं होता, फिफ्टीन को होता है यस, फिफ्टीन को थ्री से डिवीज़न होता है। फाइव से होता है होता है। टू से होता है, टू से नहीं होता। तो हम क्या देखेंगे? और नेक्स्ट नंबर है ट्वेंटी, थर्टी, और ये थर्टी जो है उसको टोटल ये तीनों नंबर से अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो हमें परफेक्टली डिवीजन मिल जाए। थ्री से जाता है टेन, फाइव से जाता है जाता है, टू से जाता है, हाँ जी बिल्कुल जाता है। तो इसका हमें LCM क्या होगा? Thirty is a perfect answer. तो ये है trick जो कि हमें LCM इन शॉर्ट इतना ट्रेडिशनल मेथड फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पे जो डिजिट दिए है उसमें से मैक्सिमम जो बड़ा नंबर है वो देखना है, उसका टेबल लिखना है और टेबल में से ऐसी कौन सी नंबर है जो कि दिए गए क्वेश्चन में से कम्प्लीटली डिवीजन होता है, ऐसा नंबर उसका क्या होगा, LCM होगा। और एक मैं आपको एग्जाम्पल बताती हूँ। तो ठीक है, यहाँ पे और एक एग्जाम्पल लेती हूँ। फोर्थ वन एग्जाम्पल है two four eight and sixteen, find the LCM. तो क्या करेंगे हम, इसमें से बड़ा कौन सा है, सोलह, तो सोलह का टेबल लिख देंगे, सोहन जो होगा सो होगा। तो सोलह को अब हम क्या देखेंगे, डिवाइड करके देखेंगे। दो से जाता है सोलह को, यस बिल्कुल भी डिवीजन होता है, फोर से होता है, एट से होता है और सिक्सटीन से भी होता है। तो इसका आंसर क्या होगा, सिंपल। कितना सिंपल है देखा आपने, ये है मेरी trick. और नेक्स्ट देखेंगे हम H C F. H C F कैसे फाइंड आउट करते हैं, यहाँ पे एक एग्जांपल लेती हूँ मैं, चलो एच सी एफ का चल लेते हैं। इसको कोई trick नहीं है, इसको हमें ट्रेडिशनल से ही सॉल्व करना पड़ता है। तो हम इसको लेंगे, आ, जो ऐसा नंबर हमें लेना है जो कि दोनों नंबर को परफेक्टली डिवाइड करता है। तो स्टार्टिंग में टू से स्टार्ट करूँगी, इसका सिक्स होगा और इसका नाइन होगा। और यहाँ पे सिक्स और नाइन को किसका डिवाइड होता है, थ्री का, थ्री का। अगर नेक्स्ट क्या आता है, टू और थ्री कौन से टेबल में नहीं है, तो इसका क्या होगा, टू इंटू थ्री, इसका LCM होगा, सॉरी एच सी एफ होगा सिक्स। तो ये एच सी एफ की trick है और ये LCM की trick है। आपको समझ में आ रहा है? फिर से एक बार बताती हूँ हमें क्या करना है। LCM निकालते वक्त क्या करना है, दिए गए क्वेश्चन में से सबसे बड़ा जो नंबर है वो लेना है, उसका टेबल लिख देना है सिंपली। टेबल लिख देने के बाद हमें क्या करना है, इस टेबल में ऐसी कौन सी वैल्यू है जिस वैल्यू को दिए गए क्वेश्चन के में से सबको कंप्लीटली डिवीजन होता है, ऐसी वैल्यू क्या होगी, उसका LCM होगी। Thank you.